जब हम अक्सर हम जब छोटे से बड़े हुए हैं और हमें हमेशा ये बात याद दिलाई जाती है कि हमें पानी के लिए जब हमें प्यास लगे तो हमें उसे अनदेखा नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें जितना जल्दी हो सके पानी पीना चाहिए, क्योंकि पानी हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। और जब हम ये अपना आज का पांचवा जो यीशु मसीह का वचन था वो देखते हैं और जब वो कहता है कि मैं प्यासा हूँ, तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि जो उस समय जो प्यासा हूँ यीशु मसीह ने बोला है, तो उसमें उसकी वो फिजिकल जो प्यास थी, शारीरिक प्यास थी, वो भी हम देखते हैं। क्योंकि हम ये जानते हैं कि जब एक दिन पहले तक जब यीशु मसीह ने अपने चेलों के साथ अपना आखिरी भोजन किया था और उस समय जब उन्होंने शायद उस समय उन्होंने कुछ पिया होगा और उसके बाद से लेकर अब तक वो गतसमनी बाग में गए प्रार्थना के लिए और फिर उन्हें पकड़ लिया गया और पूरी रात वो अलग-अलग जगह पे उनके ऊपर उनको ले जाया गया, उनको, उनको लोगों के सामने उनकी उनका पेशी हुई और उनको जगह-जगह घुमाया गया और उसके बाद उनको मारा भी गया, पीटा गया, उनके सर पर कांटों का ताज पहनाया गया और फिर उनको क्रूस पर चढ़ा दिया गया और क्रूस पर चढ़े हुए भी उनको छः घंटे हो गए। तो हम ये सोच सकते हैं या हम ये इमेजिन कर सकते हैं कि इस समय उनको सचमुच में वो प्यासे होंगे, उनको प्यास लगी होगी और इसीलिए इसमें कोई सरप्राइज की बात नहीं है, आश्चर्य की बात नहीं है कि उन्होंने ये बात कही कि मैं प्यासा हूँ। तो अब जब हम इस वचन पे विचार करेंगे तो हम ये देखेंगे कि यीशु मसीह की प्यास जो थी वो किस किस बात को लेके थी। जैसा जो सबसे पहली चीज़, जैसा मैंने पहले कहा कि उनकी जो प्यास थी वो शारीरिक प्यास थी, क्योंकि और उनको मैंने पहले ये भी कहा कि छः घंटे उनको क्रूस पर चढ़े हुए हो गए थे और पिछली रात से अब तक उन्होंने कुछ ना खाया ना कुछ पिया होगा। तो जो शारीरिक प्यास थी वो उनकी उस समय उनको लगी, क्योंकि उनका खून भी बहुत बह गया था, उनके सर पर कांटों का ताज था और उनको कोड़े मारे गए थे, उनके हाथों पैरों में कीले ठोक दी गई थी। तो उससे उनको ये जो डिहाइड्रेशन हुई थी और उसकी वजह से जो उनको शारीरिक प्यास लगी थी, वो प्यास हम देखते हैं उस समय यीशु मसीह ने जो ये बात बोली कि मैं प्यासा हूँ। और उसके बाद जब लोगों ने, जैसा कि हम वचन में पढ़ते हैं कि इसके बाद ये जान के बाद यीशु ने ये जानकर कि अब सब कुछ हो चुका, इसलिए कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो, कहा मैं प्यासा हूँ। वहाँ एक सिरके से भरा हुआ बर्तन धरा था, सो उन्होंने सिरके से भिगोया हुआ स्पंज को जूफे पे रख कर उसके मुंह से लगाया। जब यीशु ने वह सिरका लिया तो कहा पूरा हुआ, और सिर झुकाकर प्राण त्याग दिया। तो जब यीशु मसीह ने ये बात बोली कि मैं प्यासा हूँ, तो जो वहाँ जो सैनिक बैठे थे और जो लोग थे उन्होंने सोचा, उन्होंने जल्दी से जो सिरका था उसको उसको स्पंज से भिगोकर और जूफे पे रखकर उसके मुँह पे लगाया। तो जब वो उसके मुँह पे लगाया गया होगा और उसकी प्यास हम इमेजिन कर सकते हैं कि कितनी ज़्यादा होगी, और वो जब उसके मुँह पे वो सिरका का लगाया गया होगा तो एक मिनट के लिए तो उसको थोड़ी शांति मिली होगी क्योंकि उसका होठ जो थे वो गीले हो गए थे, लेकिन जो उसका स्वाद था वो बिल्कुल जो सिरके का स्वाद होता है वो था और वो पीने योग्य नहीं था। लेकिन कुछ समय के लिए शायद उसने यीशु मसीह को इस फिजिकल जो शारीरिक प्यास थी उससे कुछ उसको शांत किया होगा। और उसके बाद हम पढ़ते हैं कि वहाँ लिखा है, जब वचन में लिखा है कि इसलिए कि ये बात जो पवित्र शास्त्र में बात कही थी वो पूरी हो, मैं प्यासा हूँ। तो अगर हम इस बात को हम पवित्र शास्त्र में देखें तो भजन संहिता 22 और उसकी पहली आयत को अगर हम पढ़े तो वहाँ लिखा है, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? और उसके बाद चौदह पंद्रह आयत में लिखा है, मैं जल की नाई बह गया और मेरी सब हड्डियों के जोड़ उखड़ गए, मेरा हृदय मोम हो गया, वह मेरी देह के भीतर पिघल गया, मेरा बल टूट गया, मैं ठीकरा हो गया और मेरी जीभ मेरे तालू से चिपक गई और तू मुझे मार कर मिट्टी में मिला देता है। तो जो ये वचन भजन संहिता में लिखा था वो उसके लिए वहाँ पे जो अभी यूहन्ना है जो उस बात को लिख रहा है, उसने इस बात के लिए लिखा कि पवित्र शास्त्र में जो कहा गया था वो पूरा हो कि मैं प्यासा हूँ। और ये बात जो भजन संहिता में लिखी थी उसको यीशु मसीह ने आज अपने क्रूस पर जब वो थे तो उसको पूरा किया। और इसमें कोई शक नहीं है कि जो उस समय जब ये जो फिजिकल पेन, जो दर्द यीशु मसीह सह रहे थे, वो बहुत ही सहने से बाहर होगा। हम उसको इमेजिन भी नहीं कर सकते कि जिस व्यक्ति को उनतालीस कोड़े लगाए गए हों और उसके ऊपर, सर के ऊपर कांटों का ताज पहना दिया गया हो, उसके हाथों में लोहे की कीलें ठोकी गई हो, पैरों में कीले ही, लोहे की कीलें ठोकी गई हो, और उसके साथ ये बिल्कुल हम कह सकते हैं कि एक टॉर्चर हुआ और उसको फिर क्रूस पर चढ़ा दिया गया, जहाँ पे उस, वो उसको छः घंटे हो गए और अब उसको सांस लेने में भी तकलीफ हो रही होगी। तो इसका मतलब ये भी है कि जब यीशु मसीह एक इंसानी रूप में इस दुनिया में आया तो उसने इंसानों की जो पीड़ा होती है, जो इंसान एक दर्द सह सकता है, वो दर्द भी उसने सहे। जो तकलीफ एक इंसान सह सकता है, जो जख्म के द्वारा, जो दिल टूटने के द्वारा होती है, वो यीशु मसीह ने एक इंसानी शरीर में होकर, इंसानी, इंसान होकर वो सही। क्योंकि हम जब इंसान हमारे दर्द होता है, हमारे जख्म होते हैं, तो हम बहुत तकलीफ होती है और हमारा जब दिल टूटता है तब भी हमें बहुत तकलीफ होती है। और वही चीज़ अभी यीशु मसीह एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि उनके इतने हाथों में कील ठोकी गई है, पैरों में कील ठोकी गई है, सर पर कांटों का ताज है, पीठ पर उसके कोड़ों की मार है, और उसके बाद उसका जो दिल भी है वो भी टूटा हुआ है, क्योंकि इस समय उसके जो जितने भी चेले थे वो सब उसको छोड़कर भाग चुके थे, कोई उसके साथ नहीं था। तो इस नज़रिए से भी उसका दिल टूटा हुआ था। जैसे अगर हम लोग इमेजिन करें कि हमारे कोई कोई तकलीफ आए और हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्त, हमारे करीबी लोग हमें छोड़कर चले जाए तो हमारा दिल कितना दर्द होगा, हमारे दिल में और दिल टूट जाएगा। और वही चीज़ यीशु मसीह भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो जो ये सारी बातें मिलकर जो शारीरिक दर्द यीशु मसीह सह रहे थे और उसके बाद जब उन्होंने कहा कि मैं प्यासा हूँ, तो वो सचमुच में वो प्यासे थे, वो शारीरिक रूप से प्यासे थे, वो मानसिक रूप से भी प्यासे थे, दिमागी रूप से भी प्यासे थे, क्योंकि उनके जो लोग थे वो उनको छोड़कर चले गए थे, उनको बिना किसी कारण के वो सज़ा मिल रही थी। तो जो प्यास थी वो उनके, उनको शारीरिक रूप से जो प्यास हम कह सकते हैं वो थी। दूसरी प्यास अगर हम देखें जो यीशु मसीह को थी उस समय, वो थी कि परमेश्वर से जो उसका जो रिश्ता टूट गया था वो रिश्ता दोबारा बनाने की जो प्यास थी। क्योंकि यीशु मसीह, अगर हम इससे पहले वाले शब्द वचन को देखें तो वहाँ कहा गया है कि हे मेरे पिता, हे मेरे पिता, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। तो वो चीज़ जब यीशु मसीह यहाँ पे पिता और ये यीशु मसीह में जो दूरी आ गई, पिता और पुत्र में जो दूरी आ गई, उस दूरी को फिर से खत्म करने के लिए, उस रिश्ते को फिर से एक करने के लिए, और जो यीशु मसीह की जगह थी परमेश्वर के लिए के सामने, वो जगह को दोबारा से बनाने के लिए या पाने के लिए जो प्यास थी वो यीशु मसीह की थी। क्योंकि अगर हम वचन से पढ़े, जब भजन संहिता तिरसठ एक में वहाँ लिखा है, हे मेरे परमेश्वर, तू मेरे तू मेरा ईश्वर है, मैं तुझे यत्न से ढूंढूंगा, सूखी और निर्जल भूमि पर मेरे मन मन तेरा प्यासा है, मेरा शरीर तेरा अति अभिलाषी है। और एक जगह से और पढ़े भजन संहिता बयालीस और उसकी एक और दो आयत, तो वहाँ लिखा है, जैसे हिरनी नदी के जल के लिए हाफती है, वैसे ही परमेश्वर मैं तेरे लिए हाफता हूँ। जीवते ईश्वर परमेश्वर का मैं प्यासा हूँ, मैं कब जाकर परमेश्वर को अपना मुंह दिखाऊंगा। तो जो ये प्यास थी यीशु मसीह की कि वो पर, परमेश्वर से फिर से उसके उसके सामने जाना चाहते थे, उससे जो उसकी जो फेलोशिप थी, जो यूनिटी थी, उसको फिर से दोबारा स्थापित करना चाहते थे, दोबारा बनाना चाहते थे। उस चीज़ की जो प्यास थी वो यीशु मसीह को वो थी। और साथ ही साथ यीशु मसीह ये भी जानते थे कि जिस योजना के साथ, जिस काम के लिए परमेश्वर ने उसको भेजा था, वो काम उसने कर दिया है और परमेश्वर उससे सेटिस्फाई है, उससे उससे उस जो उसके काम से वो खुश है और जल्द ही वो उसके सामने होगा। तो वो समय को उस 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 समय को जल्द से जल्द लाने के लिए यीशु मसीह कहते हैं कि मैं प्यासा हूँ कि उस समय जल्द से जल्द आए जब पिता और पुत्र फिर से एक हों और फिर से एक दूसरे के साथ हों। तीसरी प्यास के बारे में अगर हम कहें तो जो आज हम तीसरी प्यास के बारे में जो यीशु मसीह की थी वो थी कि वो आज जो हम उसके पीछे चलने वाले लोग हैं, हम जो उसके अपने आप को हम शिष्य कहते हैं, हम उसके फॉलोअर्स कहते हैं, तो आज वो प्यास उसकी हमसे है कि हम लोग उन लोगों का कोई याद दिलाता है कि हम उन लोगों की सुधि ले जो सचमुच में भूखे और प्यासे हैं, जिनको ज़रूरतमंद है, जो जिनको ज़रूरत है, तो उनको उनकी हेल्प करने के लिए, उनके साथ उनका साथ देने के लिए आज यीशु मसीह चाहता है कि हम वो करें, तो वो उस चीज़ का प्यासा है। अगर हम मत्ती उसका 25 बाब और उसकी इकतीस और इकतीस से भी आयत से देखें तो वहाँ लिखा है, मत्ती 25 बाब और उसकी इकतीस आयत से, जब मनुष्य का पुत्र अपनी महिमा में आएगा और सब स्वर्गदूत उसके साथ आएंगे, तो वह अपनी महिमा के सिंहासन पर विराजमान होगा और सब जातियां उसके सामने इकट्ठी की जाएंगी। और जैसे चरवाहा भेड़ों को बकरियों से अलग कर देता है, वैसे ही वह उन्हें एक दूसरे से अलग करेगा। वह भेड़ भेड़ों को अपनी दाहिनी ओर और बकरियों को अपनी बाईं ओर खड़ा करेगा। तब राजा अपनी दाहिनी ओर वालों से कहेगा, हे मेरे पिता के धन्य लोगों, आओ उस राज्य के अधिकारी हो जाओ जो जगत के आदि से तुम्हारे लिए तैयार किया गया है। क्योंकि मैं भूखा था और तुमने मुझे खाने को दिया, मैं प्यासा था, तुमने मुझे पीने को मुझे पानी पिलाया, मैं परदेशी था, तुमने मुझे अपने घर में ठहराया, मैं नंगा था, तुमने मुझे कपड़े पहनने पहनाए, मैं बीमार था, तुमने मेरी सुधि ली, मैं बंदी गृह में था और तुम मुझसे मिलने आए। तो, तो आज यीशु मसीह वही चीज हमारे जीवन से चाहता है कि जो लोग जरूरतमंद हैं, जो भूखे हैं, प्यासे हैं, हम उनके लिए सोचें, उन, उनकी हेल्प करें, उनका उनका ख्याल रखें, क्योंकि जो पर, जो आशीषें हमें परमेश्वर की तरफ से मिली है, वो आशीष हमें दूसरों के साथ बांटने के लिए यीशु मसीह कहता है, और आज वो उसी चीज़ का लिए प्यासा है। जब हम मदर टेरेसा के मिशंस के जो जहाँ पे उनके मिशन के सेंटर्स हैं, वहाँ पे अगर हम जाएं तो जो वहाँ की चैपल है उनके बाहर वहाँ पे ये एक चीज़ लिखी रहती है कि मैं प्यासा हूँ, और दूसरी चीज़ ये लिखी होती है कि मैं बुझाता हूँ। तो वो इसलिए लिखा है क्योंकि मदर टेरेसा कहती थी कि कि यीशु मसीह जब क्रूस पर था तो वो हमारी आत्माओं का प्यासा था और उसको उस चीज़ की प्यास लगी थी। तो जब हम एक ठंडा गिलास उस किसी व्यक्ति को, प्यासे को पानी देते हैं, तो हम यीशु मसीह को जो क्रूस पर है उसको हम पानी पिलाते हैं। या अगर हम किसी व्यक्ति की मदद करते हैं जो ज़रूरतमंद है, हम उसकी मदद करते हैं, तो हम यीशु मसीह की सेवा करते हैं। तो वही चीज़ जो ये यीशु मसीह हमारे जीवन से भी चाहता है, उसी चीज़ का वो हमारे लिए प्यासा है कि हम दूसरों को जो भूखे हैं हम उनको खाना दें, जो प्यासे हैं हम उनको पानी दें, जो नंगे हैं हम उनको कपड़े पहनाएं, जो बीमार हैं हम उनकी सुधि लें।
और यही चीज़ एक जो सच्चा मसीह के चेले के रूप में हमारे लिए यीशु मसीह चाहता है, वो चाहता है कि हम जब उसके पीछे चले तो हम उस और उसके पीछे चलकर उसकी सेवा करना चाहते हैं तो हमें उसकी खातिर ज़रूरतमंदों की प्यास बुझानी है। तो आज जो तीसरी चीज़ क्या जो यीशु मसीह प्यासा है वो इसका है कि हम जब उसके चेले और उसके लोग हैं तो उन ज़रूरतमंदों के लिए, उन लोगों के लिए हम सोचें जिनको सचमुच में किसी चीज़ की ज़रूरत है और वो लोग जो मोहताज हैं, जो गरीब हैं। तो आज जब हमने ये पांचवें वचन के बारे में हमने देखा और देखा कि यीशु मसीह की जो प्यास थी वो किस तरह से उसने लोगों को बताया और जो प्यास थी उसके बारे में हमने देखा, तो हम लोग भी जब कई बार हमें भी प्यास लगती है, हम लोग प्यासे होते हैं सच, और हम परमेश्वर की उपस्थिति के लिए, परमेश्वर की संगति के लिए जब हम प्यासे होते हैं तो हम तो हमें भी परमेश्वर की संगति में जाना है और हम कई बार उससे दूर होते हैं, हम नहीं उस, उसकी नज़दीकी में चलते हैं, उसकी संगति में चलते हैं और हमारा जो आत्मा है वो इतनी प्यासी हो जाती है, इतनी मैली कुचैली हो जाती है कि परमेश्वर हमें चाहता है कि हम उसकी नज़दीकी में आए, कि जिस तरह से हम उसको छोड़ देते हैं अपने दुनियावी दुनियावी चीज़ों के लिए। कि एक एग्जाम्पल अगर हम देखें कि एक बच्चा जब खेलने खेलता है तो जितनी देर वो खेलता रहता है तो ना उसे भूख लगती है ना उसे प्यास लगती है, लेकिन जब वो खेलना बंद होता है तो उसको प्यास भी लगती है और उसको भूख भी लगती है। उसी तरह से जब हम अपनी दुनियावी चीज़ों में खोए रहते हैं और जब हमारे पर प्रॉब्लम्स आती हैं तब हम तब हमें परमेश्वर की याद आती है, तब हम उस तब हम उसकी संगति के लिए, उसके वचन के लिए हम प्यासे होते हैं। लेकिन परमेश्वर ये चाहता है कि वो प्यास हमेशा हमारे जीवन में बनी रहे, वो प्यास हमारे जीवन में हमेशा रहे कि हम परमेश्वर की संगति में होकर चले, परमेश्वर के साथ साथ चले। और जिस तरह से यीशु मसीह ने उस समरी औरत के से वादा किया था कि मैं तुझे जीवन का जल दूंगा, वही जीवन का जल आज हमारे लिए भी रखा गया है। उस जीवन के जल में से हमें पीना है और जब हम उस जल में से पिएंगे तो ना हमें प्यास लगेगी, ना कभी हमारे को हम प्यासे होंगे। जिस तरह से उसने उस औरत को बोला था कि ना कभी तुझे प्यास लगेगी, ना पानी की ज़रूरत पड़ेगी, तो वही जीवन का जल आज हमें लेने की ज़रूरत है। तो जब हम इस पांचवें वचन पर विचार करते हैं और सोचते हैं कि यीशु मसीह ने सचमुच में हमारे लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी और उसने उस दर्द को सहा, उस तकलीफ को सहा जो एक इंसान हम अगर हम सोचे तो हम उसको इमेजिन भी नहीं कर सकते उस तकलीफ को सहने के लिए, तो वो तकलीफ उसने सही और हम लोगों हम लोगों के पापों के लिए उसने अपना बलिदान दिया। तो आज हमें भी उसके लिए उस प्यास को बढ़ाना है, अपने जीवन में उस प्यास को लेके आना है कि हम उस प्यास को ख़त्म करने के लिए हम उसकी संगति में जाएं। आइए हम प्रार्थना करें। हे पिता परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं इस वचन के लिए, धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, सचमुच आपने हमारे लिए अपने बेटे को दिया परमेश्वर, और जिसने हमारे पापों को लेकर क्रूस पर चढ़ गया और परमेश्वर उस क्रूस की तकलीफ को सहा। तो परमेश्वर उस तकलीफ से सीखने के लिए हम सबको दीजिए ताकि परमेश्वर हमारे मन में भी आपके वचन को लेकर, आपकी बातों को लेकर वो प्यास जागे परमेश्वर, और हम आपको आपके साथ सहभागिता कर सके परमेश्वर। ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।